इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Comig 250 Tablet दो दवाओं का एक संयोजन है जिसका उपयोग माइग्रेन की रोकथाम में किया जाता है। यह कुछ केमिकल मैसेंजर के स्रावण को ब्लॉक करता है जो दर्द, सूजन और बुखार का कारण बनते हैं। यह मस्तिष्क में उन सिग्नल्स को भी रोकता है जो माइग्रेन से जुड़ी जी मिचलाने और उल्टी जैसी समस्याओं का कारण बनते हैं। Comig 250 Tablet को अकेले या किसी अन्य दवा के साथ लेने की सलाह दी जा सकती है। It can be taken with or without food. इसे भोजन के साथ या बिना भोजन के लिया जा सकता है। Dose और इलाज का समय आपकी कंडीशन की गंभीरता पर निर्भर करेंगे और इस पर भी कि यह आपके लक्षणों में आपकी कितनी बेहतर तरह से मदद कर रही है। इसे नियमित रूप से इस्तेमाल करें और जब तक डॉक्टर नहीं कहता तब तक इसका सेवन बंद न करें। दवा का उपयोग करने से कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, जैसे फ्लू जैसे लक्षण, अपच और मुंह में सूखापन। अगर आपको ऐसे किसी भी साइड इफ़ेक्ट का अनुभव होता है जो ठीक नहीं हो रहा है या और अधिक बिगड़ रहा है, तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। आपका डॉक्टर लक्षणों की रोकथाम या इन्हें कम करने के तरीके बता सकता है। सामान्य तौर पर आपको अपने लक्षणों को नियंत्रित करने के लिए आवश्यक कम मात्रा का उपयोग करने की कोशिश करनी चाहिए। दवा का उपयोग करने से पहले अगर आपको कोई अन्य बीमारी या विकार है तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। इसके अलावा यदि आप अन्य दवाएं ले रहे हैं तो वे इस दवा को प्रभावित कर सकती हैं या इससे प्रभावित हो सकती हैं, इसलिए अपने डॉक्टर को उन सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं। इसका उपयोग उन रोगियों में सावधानी के साथ किया जाना चाहिए जो शराबी हैं या जिन्हें लीवर या किडनी की बीमारी है। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं को दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टरों से परामर्श करना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।